अशोक पांडे जी ने एक बहुत पुराना प्रसंग उठा, बहुत बहुत पुराना प्रसंग उठा दिए, याद दिला दिया।
मंगलसूत्र के लिए।
ये तो उन्होंने बता ही दिया कि मध्य रात्रि थी, वरुण गोद में थे, मेनका जी का होल डाल अटैची बाहर रख दिया गया, कहा घर से निकलो प्रधानमंत्री निवास से। और एक बात और जोड़ दो, वरुण तेज बुखार से भी तप रहे थे उस वक्त जब वो उसकी मां को घर से निकाल दिया गया था। वो तो भला हो खुशवंत सिंह आए और मेनका की मां आई तो ले गई। फिर वो कथा प्रसंग फिर कभी नारी सशक्तिकरण, नारी स्वतंत्रता, नारी सम्मान,
बड़ा चिल्लाते हैं।
ऐसे सब आंदोलनों पर सेमिनार करने वालों को इस दृश्य पर भी बोलना चाहिए। इंदिरा जी सास भी थी, प्रधानमंत्री भी थी देश की, दोनों दृष्टि से यह अनुचित था। क्या आपने अपने कितने दिन हुए थे संजय गांधी को मरे, गोद में बच्चा और आपने बाहर फेंक दिया निकाल के, कहा गेट बंद करो, ये नहीं आ सकती वापस घर। खैर छोड़िए, आज वो बात उठ रही है कि नारी का आंदोलन, समाजवादी पार्टी भी उस पर नहीं बोल रही, लालू जी भी नहीं बोलेंगे क्योंकि वहां भी एक चक्कर ऐसा हो चुका है वो तेज की पत्नी के साथ, तो लालू जी की पार्टी क्या बोलेगी। लेकिन खैर मैं एक बात कहता हूं कि भैया ये चुनाव है, चुनाव बाबू भैया मिश्रा जी, ये चुनाव है चुनाव। जैसा डमरू आप बजाओगे वैसे ही उससे डबल आवाज का डमरू दूसरा बजाएगा, जान लीजिए। आपके पास जितनी बुद्धि, आपने मुद्दा चुन ढूंढ खोजा, उनके पास जितनी बुद्धि वो उनने खोज लिया, आप जनता तय कर देगी। आप भी मीटिंग शीटिंग करके खोज के लाए होगे कि गुरु आपकी क्या उठाएं, बोले आपकी उठा दो वोट बंद, अब चुनाव नहीं होगा। उनने भी मीटिंग की कि आपकी क्या उठाएं, बोले कांग्रेस आई तो घर घर ले जाएगी, मोटरसाइकिल ले जाएगी, खेत छीन लेगी, मंगलसूत्र छीन लेगी और दलितों का आरक्षण मुसलमानों को दे देगी। झेलो। पूड़ी आपने भेजी थी ना, उनने पूड़ी पे लड्डू रख के वापस कर दिया। अब क्या दिक्कत है? अब हाजमा हो तो पचाओ, नहीं। जोशी जी को अब तो सब एक ही है, इंडिया गठबंधन है। कहा जा रहा सूरत में जो हुआ वो भारत में अजूबा है और उसी से साबित हो गया अब चुनाव नहीं होगा। सामान्य ज्ञान बढ़ाना चाहिए। जोशी जी की पार्टी की उम्मीदवार डिंपल यादव कन्नौज से एक बार निर्विरोध हो चुकी। और डिंपल जी को छोड़ो, डिंपल जी और सूरत वाले इस प्रत्याशी से पहले भी आधा दर्जन से ज्यादा लोग देश में निर्विरोध चुन लिए गए लोकसभा में। कभी चुनाव बंद नहीं हुआ जोशी जी, कभी संविधान चोरी नहीं हुआ, कभी संविधान खतरे में नहीं आया। निर्विरोध चुने जाते रहे लोग। एससी जमीर चुने गए थे, पीएम सईद चुने गए थे, बहुत सारे, फारूक अब्दुल्ला निर्विरोध चुने जा चुके हैं। क्या संविधान खत्म हो गया? चुनाव खत्म हो गया? लोकतंत्र को कोई बीड़ी का बंडल समझ के जेब में रख के चला गया क्या? नहीं ना। फिर ये प्रचार क्यों, ये बात क्यों? ये बड़े विषय हैं। और मनमोहन सिंह जी ने ये कहा, नहीं कहा, किस सेंस में कहा, कितना कहा, कितना छुपाया, ये मनमोहन सिंह जी को स्पष्ट करने दो। या मनमोहन सिंह जी का अंगूठा लगवाओ अगर दस्तखत करने की स्थिति में ना हो, और मुकदमा फायर दायर कर दो। मैंने तो कल कांग्रेस के मित्र से कहा था, आप भाजपा के बड़े नेताओं के खिलाफ मुकदमा करिए ना मनमोहन सिंह के ब्याह पर, साहस तो रखिए। ये अदालत में बताएँगे कि सच बोल रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं, प्रमाण रखेंगे कि क्या कहा था मनमोहन सिंह जी ने। और आखिरी बात मैं ये कहूंगा, मैं आज तक ये नहीं समझ पाया कि संविधान, जब हम इस बात की आलोचना, मैं मेरे जैसा व्यक्ति इस बात की आलोचना करता है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ में बदलाव होते रहना चाहिए था समय के साथ, नहीं हुआ, इससे मुसलमानों का नुकसान हुआ। क्या हिंदुओं ने किया? हिंदू कोड बिल बनाया ना। तो जब हम वहां बदलाव की मांग कर रहे हैं तो संविधान को कुरान कैसे मान लेंगे? संविधान में बदलाव नहीं हो सकता, आग लगा देंगे। राहुल जी कह रहे आग लग जाएगी, सॉरी। ये तर्क कौन किसके गले उतरेगा मित्र? राजीव जी ने जो संविधान में संशोधन किए, इंदिरा जी ने किए, पंडित जी के समय में हुए, मनमोहन सिंह के समय में हुए, नरसिंह राव जी के समय में हुए, तो क्या आग लग गई देश में? अरे किस देश में संविधान संशोधन नहीं होता भाई? आप उसको संशोधन बोलो, बदलाव बोलो, अमेंडमेंट बोलो, इससे क्या फर्क पड़ रहा? चीज तो एक ही है ना कि जो पूज्य बाबा साहब ने ड्राफ्ट किया और संविधान सभा ने जिसको मंजूर किया उसमें बदलाव हुआ, इसी को संविधान का अमेंडमेंट कहते हैं ना मित्र। तब कोर्ट के फैसलों से कई अमेंडमेंट आए, तब इसलिए ऐसा भी प्रचार मत करिए। इस देश में सबसे बड़ा प्रहार था लोकतंत्र में आपातकाल, और जब उसमें भी देश ने बाउंस बैक कर लिया और फिर पलटवार देश ने किया, इंदिरा जी की सत्ता गई और देश से आपातकाल हटा और उसके बाद संविधान में ऐसी व्यवस्था। और सुनिए राज शर्मा जी, इंदिरा गांधी ने संविधान में संशोधन किया इमरजेंसी में, और अगर राहुल गांधी की बात मान लेते उस वक्त जनता सरकार जब आई मुरारजी की, तो उनने पहली फुर्सत में इंदिरा गांधी ने जो बदलाव किए थे संविधान में उनको रद्द किया। आपकी बात मानते तो रद्द नहीं करते ना फिर तो, क्योंकि आपके हिसाब से तो कुरान है। दुनिया में केवल धार्मिक ग्रंथ ही ये दावा कर सकता है कि इसमें बदलाव नहीं होना चाहिए, ये ईश्वर की वाणी है। क्या देश चलाने के लिए बने बनी व्यवस्था में बदलाव क्यों नहीं होना चाहिए? क्यों नहीं होना चाहिए? समय काल परिस्थितियां बदल रही हैं, लोगों की अपेक्षा आकांक्षाएं बदल रही हैं देश में, उन सबको पूरा करने के लिए देश में संविधान में समय के साथ बदलाव होना चाहिए। और मुझे आज तक कोई ये बात बता नहीं पाया अशोक पांडे जी कि बाबा साहब ने किस मौके पर यह बोला कि तुम्हें मेरी कसम संविधान में हाथ ना लगाना। ऐसा कभी कोई आज तक बताया ही नहीं मुझे। बाबा साहब ने कब कहा कि तुम्हें मेरी कसम देखो संविधान में हाथ ना लगाना? मैंने बाबा साहब को जितना पढ़ा उसमें ऐसा अवसर आता है, जब वो संविधान सभा को संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने कहा था कि भारत की आने वाली पीढ़ियां समय काल परिस्थितियों के अनुसार संविधान में संशोधन करेंगी और इसको देश की आकांक्षाओं को पूरा करने का माध्यम बनाएंगी। और यही लक्ष्य है, यही लक्ष्य था, यही लक्ष्य होना चाहिए। एक अजब नैरेटिव बना दिया गया, बोलो संविधान संविधान बदलाव नहीं होगा, बदलाव होगा तो देश भर में आग लगेगी। ये आग की बातें ठीक नहीं। आप भी हो सकता आप भी ज्यादा दूर निकल गए गेंद मारने के चक्कर में, राज भाई ये भी ज्यादा दूर निकल गए। ये तो बदला है, चुनाव में उधारी नहीं रहती। जब आपने घोषणा कर दी कि भारत में चुनाव बंद, तो उनने भी मीटिंग की कि अब हम, इन्होंने चौवा मारा है तो हम छक्का तो मारे, उनने भी मार दिया कि कांग्रेस आएगी तो मंगलसूत्र छीन ले जाएगी। अब निपटो सुलझो।
मैं मानता हूं कि देश में अपने अंदर की शक्ति इतनी ज्यादा है कि कोई पार्टी हो, कोई नेता हो, वो देश की सामूहिक इच्छा शक्ति और सामर्थ्य का अवमूल्यन नहीं कर सकता। इंदिरा गांधी के एपिसोड से ये बात साबित हुई थी। इसलिए ऐसे भय मत दिखाइए कि संविधान खत्म हो जाएगा, चुनाव नहीं होगा, आखिरी चुनाव है, कोई वोट नहीं डालेगा। इस तरह के भय मत दिखाइए मित्र। आपको जीतने का भी अवसर मिलेगा, हारने का भी अवसर मिलेगा। चुनाव होते रहेंगे। नेहरू जी के समय भी हो रहे थे, राहुल जी के समय भी हो रहे, आगे भी होंगे। हमारे आने वाली पीढ़ियां भी वोट देंगी। धन्यवाद।